Vastushastra के अनुसार घर की सुख समृद्धि में बाधा आने के कई कारण बताए गए हैं और इसका कारण कई बार गलत वास्तु भी होता है। इसीलिए आजकल काफ़ी लोग अपने घर को और ऑफिस को वास्तु के अनुसार बनाते हैं, जिससे जीवन में सुख समृद्धि आकर्षित हो सके, धन की परेशानी खत्म हो सके और वह आने वाले संकट से भी बच सकें। क्योंकि ऐसा माना जाता है कि वास्तु दोष होने के कारण घर में नकारात्मक ऊर्जाएं वास करने लगती हैं, नकारात्मक ऊर्जाएं घर में आकर्षित होने लगती हैं, जिससे परिवार में और घर में बहुत ही अधिक संकट बढ़ जाते हैं। क्योंकि घर की हर दिशा अपने आप में ही कुछ खास महत्व रखती है और इसी का पूरे परिवार पर, घर में रह रहे लोगों पर असर पड़ता है। इन्हीं दिशाओं के कारण और जो घर में चीज़ें रखी हुई हैं उन्हीं के कारण घर में सकारात्मक ऊर्जाएं या फिर नकारात्मक ऊर्जाएं बनती हैं। Vastu Shastra में ऐसा बताया गया है कि घड़ी और शीशा आपके घर का बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण सामान होते हैं, जिनका असर परिवार पर और घर में रह रहे लोगों पर पड़ता है। अगर इनकी दिशाएं गलत हों या गलत तरीके से यह लगा लिए जाएं तो इससे जीवन में और घर में बहुत ही अधिक संकट बढ़ जाते हैं। नकारात्मक ऊर्जाएं इतनी ज़्यादा वास करने लगती हैं कि रात को नींद सही से नहीं आ पाती है और कोई ना कोई घबराहट हमेशा ही मन में बनी रहती है। चाहे जीवन में सब कुछ ठीक भी हो, लेकिन फिर भी घबराहट सी ही बनी रहती है। और यही संकेत दर्शाता है कि घर का वास्तु दोष बिल्कुल भी ठीक नहीं है, जिससे नकारात्मक ऊर्जाएं बनती है और बिना ही किसी बात के मन में घबराहट और चिंता सी बनी रहती है। तो आप हमेशा इस बात का ध्यान रखा करें कि घड़ी को हमेशा उत्तर या पूर्व दिशा में ही लगाना चाहिए। इससे घर में सकारात्मकता आती है और हर प्रकार की नेगेटिविटी दूर हो जाती है। परिवार के सभी लोगों को समाज में मान सम्मान मिलता है, तरक्की के नए नए अवसर प्राप्त होते हैं। उत्तर या पूर्व दिशा में घड़ी लगाने से परिवार में अनुशासन बढ़ता है, जिसके कारण परिवार के सभी लोगों को विभिन्न विभिन्न क्षेत्रों में सफलताएं मिलती हैं। वहीं दूसरी ओर ये भी कहा गया है कि दक्षिण दिशा में कभी भी घड़ी को नहीं लगाना चाहिए, क्योंकि यह दिशा यमराज की दिशा मानी जाती है। दक्षिण दिशा में घड़ी लगाने से परिवार में बहुत अधिक संकट हो जाते हैं और उन्नति के अवसरों में बाधाएं आने लगती है, जिससे जितनी भी आप मेहनत करते हैं वह सभी विफल हो जाती है, बेकार हो जाती है और कोई भी मेहनत का लाभ नहीं मिल पाता है। खासकर कि दक्षिण दिशा में घड़ी लगाने से जो परिवार का मुखिया होता है उसकी सेहत बहुत अधिक बिगड़ने लगती है और वह लगातार ही बीमार होता रहता है। फिजूल खर्च में ही, बीमारी के इलाज में ही सब धन खर्च हो जाता है। तो आप भूल कर भी दक्षिण दिशा में कभी भी घड़ी को ना लगाया करें। बहुत सारे लोग इस गलतियों को करते हैं कि अपने घर के मुख्य दरवाजे पर या कहीं भी दरवाजे के ऊपर घड़ी को लगा देते हैं, तो ऐसा करना अशुभ संकेत माना जाता है। इससे घर के लोगों की सफलता के रास्ते बंद हो जाते हैं और दुर्भाग्य उनके जीवन में लग जाता है, सौभाग्य को बिल्कुल ताला ही लग जाता है और हमेशा ही नकारात्मक ऊर्जाएं घर में वास करने लगती हैं। दरवाजे पर घड़ी लगाने से घर में आर्थिक परेशानियां होने लग जाती हैं। तो यह सब चीज़ें आप ज़रूर ही ध्यान रखें। अब दोस्तों आईना है, आईना हमारे जीवन का बहुत ही महत्वपूर्ण अंग है और इसे हमेशा उत्तर पूर्व या पूर्व उत्तर दिशा में लगाना चाहिए। इससे घर में खुशहाली और समृद्धि आती है। आईना आकार में बड़ा और हल्का होना चाहिए, जिससे घर का दरवाज़ा बिल्कुल भी ना दिखे। अगर घर की तिजोरी या अलमारी आईने में दिखती है तो इससे घर में धन आगमन के सभी रास्ते खुल जाते हैं। बस आपको इतना ध्यान रखना है कि आईने में बेड या फिर दरवाज़ा बिल्कुल भी नहीं दिखना चाहिए। आने जाने का जो मार्ग होता है, जो दरवाज़ा होता है, वह आईने में बिल्कुल भी ना दिखे, क्योंकि इससे उन लोगों के जीवन में कर्ज की समस्याएं हो जाती हैं और फिर वह किश्त ही भर के दुखी होते चले जाते हैं। तो यह सभी कुछ वास्तु दोष के कारण होता रहता है। तो ज़रूर आप इन सभी चीज़ों का ध्यान रखें। वीडियो को लाइक करके शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। और अगर आप चाहते हैं कि माता लक्ष्मी की कृपा आप पर हमेशा बनी रहे तो कमेंट बॉक्स में जय माता लक्ष्मी मैं आपका स्वागत करता हूं लिखना बिल्कुल भी ना भूलें। इसी तरह की खास और ज्ञानवर्धक जानकारी पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन जरूर दबा दें, जिससे आने वाले सभी ज्ञानवर्धक वीडियो आपको समय पर और सबसे पहले मिल सकें। धन्यवाद।